देखो, write down the isomers of C6H14, हमें C6H14 के isomers लिए हैं, तो पहले हम skeleton ही बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे कारबन आगे, तीन और तीन, छे, ठीक है, अब यहां से एक कारबन हटा लेते हैं, एक कारबन हटाएंगे, तो हमेरे पास हो जाएगा, एक, दो, तीन, चार, पांच, अब वो एक कारबन लगाने के लिए मेरे पास यह पोजिशन हो सकती है, या फिर एक, दो, तीन, चार, पांच, यह पोजिशन हो सकती है, अगर कोई सोचता है कि मैं यहां लगाँगा, तो य यही बन जाएगा, देखो मान लोगर किसी ने ऐसे कर दिया, एक, दो, तीन, चार, पांच और उसे यहां लगा दिया, देखो इसका नाम क्या है, हेक्जेन, इसका नाम क्या है का 1, 2, 3, 4, 5, 2 मेथाइल, पेंटेन, और इसका नाम लेखोगे तो इदर से काउंटिंग हो जाए ही, 1, 2, 3, तो 2 मेथाइल, पेंटेन, दुनों तो सेम कंपाउंड होगे तो इसे काट देंगे, इसका नाम लिखोगे तो क्या लिखा जाएगा, 3 मेथाइल, पेंटेन, तो दुनों अलग अलग नाम है तो दुनों अलग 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 कंपाउंड तो एक आईसोमर यह बन गय तीन बन गए और देखते हैं अभी हमने एक carbon हटाया था एक carbon और हटा लेते हैं ठीक है जो हम एक carbon और हटाएंगे तो उसके हम पास parent chain में रहे गए केवल चार carbon अब हमारे पास दो carbon है उन दो carbon को first और last पे लगा नहीं सकते तो या तो ऐसे कर दें इन दोनों पर लगा दें ठी एक दो तीन चार इस पर ही चिपका दें अगर किसी के दिमाख में ऐसा आता है कि भाई मैं तो ऐसे लगाऊंगा एक दो तीन चार थे मैं नहीं हाँ लगा दी दो कारवन ठीक है जड़े इस compound का नाम लेखना क्या लिखा जाएगा यह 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 क्या हो गया तो थ्री मिथाइल प तो तू थ्री डाइमेथाइल ब्यूटेन यह पेरिंचेन में चार कार बने है इसका नाम देखो क्या लिखा जाएगा तू तू डाइमेथाइल ब्यूटेन ठीक है तो तुम और कोई भी compound बनाओ ना तो उसका नाम लिख के देखना नाम लिख के देखो तो इनी 5 में से तू थ्री डाइमेथाइल ब्यूटेन या फिर तू तू डाइमेथाइल ब्यूटेन तो अगर यही रिपीट हो रहा तो फिर क्या होगा हमारे पास यही 5 आईसोमर्स पॉसिबल हैं C6H14 के अगर किसी के इससे ज़्यादा बन रहे हैं तो प्लीज शो जरूर करना दिखाना जरूर मुझे कि क्या बना तुमारा अगर इन के कॉमन नेम लिखते हैं यह आईउ पी अटा इ इसका कॉमन नेम देखें क्या लिखा जाएगा एन हेक्रणी है इन हेक्जाइन यह आईउ पिएसएन नेम था इसका common name लिखेंगे तो क्या लिखा जाएगा एक side chain है तो ISO total 6 है तो hexane यह IUPAC name है अगर इसका common name लिखेंगे तो वही लिखा जाएगा ISO hexane अब common name में यही problem थी देखो यह भी ISO hexane, यह भी ISO hexane कौन से बारे में बात करें इसके यह इसके बारे बात करोगे लेकिन IUPAC naming में unique ने साथ है अब इसमें दो side chain है तो इसका नाम क्या होगा यह तो IUPAC name होगा इसका common name क्या आएगा common name आजाएगा Neo hexane और इसका IUPAC name यह होगा और common name क्या आएगा इसका Neo hexane इनके अगर number of hydrogen atom पूरे करने तो number of hydrogen atom पूरे कर लो देखो इसमें एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यार, बारा, तेहरा, फॉर्टी इसमें देख लो, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तहरा, और चोटर तेहरा, टेके एसमें आजओग यहां क्या जाएगा, इधर क्या जाएगा h2, इधर एक h, यह h2, यह h3 और यह H3 count कर लो 3, 2, 5, 3, 2, 5, 10, 11, 13, कितने के 14 इसमें आज़ो, यहां H3 आएगा, यहां H आएगा, इधर भी H आएगा, इधर H3 आएगा, इधर H3 आएगा, इधर H3 आएगा इतने के 14, ठीक है, तो यह हमार पास आईसोमर्स हो गए किसके, C6H14 के, एक बार ध्यान से देख ले ना इन्हें